हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एसके और मैं आपका स्वागत करता हूं एसके इलेक्ट्रिकल नॉलेज में। दोस्तों आज हम यहां पे सीखेंगे कि हमारे घर में इलेक्ट्रिक सप्लाई कैसे कैसे और कहां से होके आती है और स्विच बोर्ड जो हमारे घर में होता है उस स्विच बोर्ड का हम कनेक्शन कैसे करते हैं। हमारे घर में फ़ैन, ट्यूबलाइट वगैरह जो लगी होती हैं उसका वायरिंग कनेक्शन किस प्रकार किया जाता है। दोस्तों क्या होता है ना, हमारे घर में यदि छोटी सी भी इलेक्ट्रिक की फॉल्ट आ जाती है तो हमें उसके लिए electrician बुलाना पड़ता है, जिसके लिए हमें खर्चा भी लगता है, पैसे लगते हैं। तो इस में मैं आपको इस वीडियो में इसी चीज़ की नॉलेज दूंगा कि आप घर पे आप कैसे अपने घर की लाइटिंग चेक कर सकते हो। स्विच वगैरह कुछ फॉल्ट हो जाता है तो आप खुद से उसको चेंज कर सकते हो। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में, प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखना। तो दोस्तों हमारे घर में क्या होता है कि सबसे पहले जो इलेक्ट्रिक पोल है जो हमारे गली में लगा रहता है, जिसको खंबा भी बोलते हैं, इसमें क्या होता है हमारा तीन वायर में फेस और एक में हमारा न्यूट्रल आता है। वहाँ से क्या होता है, फेस और न्यूट्रल जो है हमारे मीटर के अंदर आता है। ये अभी आप देखते जाइए कैसे आएगा, मैं बता देता हूँ। ये आ गया हमारा फेस। पोल से जो हमारा फेस क्या होता है मीटर के अंदर इन हो जाता है। उसके बाद ये जो दूसरा न्यूट्रल, न्यूट्रल क्या होगा, एक न्यूट्रल वायर, ये हमारा मीटर का कनेक्शन हो गया इन। मीटर के अंदर फेस और न्यूट्रल जो है वो हमारे इन हो गया है। अभी मीटर से फेस और न्यूट्रल दोनों आउट होते हैं और कहाँ जाते हैं हमारे MCB के अंदर, जो हमारे घर में मेन MCB लगा रहता है, और इस इसके अंदर इन होगा। और इसकी दोस्तों बहुत ज़रूरत होती है MCB के अंदर, MCB के हमारे घर के अंदर, क्योंकि हमारे घर के अंदर यदि कोई भी फॉल्ट होता है तो हमारे घर में जो ट्यूब फैन वगैरह है, फ्रिज वगैरह है, वो सब इक्विपमेंट बचे रहते हैं। क्यों? क्योंकि MCB हमारी जो है अभी जैसे आप देख रहे हो ऑन में है, तो MCB हमारी क्या होती है, डाउन हो जाती है। कुछ भी तरह का फॉल्ट होने से, कोई सर्किट शॉर्ट हो जाने से वायरिंग वगैरह हमारी सेफ रहती है, वायरिंग चलती नहीं है। तो हमारा घर में MCB बहुत ज़रूरी है, तो इसे अपने घर पे ज़रूर लगवाएं। यदि आप जब भी अपने घर में इलेक्ट्रिक वायरिंग करवाते हैं तो MCB का ज़रूर यूज़ करें। अभी हम देख लेते हैं हमारे मीटर से वायरिंग कैसे आती है। हमारे मीटर से अब ये हो गया हमारा इन हो गया था वायर, अभी आउट, इस आउट से हमारा क्या होगा, ये आ गया हमारा फेस, ये MCB के अंदर हमारा फेस इन हो गया है। और अभी ये हो गया हमारा न्यूट्रल, जिसको कभी-कभी ग्राउंड अर्थिंग बोला जाता है। तो कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, यदि कभी मैं आपको ग्राउंड अर्थिंग बोल देता हूँ तो। वैसे न्यूट्रल वायर हमारा ये मीटर से आउट हो गया। मीटर से आउट होने के बाद ये हमारा MCB के अंदर दोनों फेस और न्यूट्रल हमारे इन हो गए हैं। तो जैसे हमारे MCB ऑन है अभी, तो ऑन है तो हमारा क्या होगा, ये फेस यहाँ से और न्यूट्रल या अर्थिंग यहाँ से आउट होगा। यदि हमारा MCB डाउन नीचे होगा तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलेगा आपको, आप चेक करोगे टेस्टिंग बल्ब से तो यहाँ पे आपको फेस न्यूट्रल नहीं मिलेगा। अभी हम आउट कर देते हैं यहाँ से हमारा फेस, ये हो गया हमारा फेस यहाँ से आउट, ये आ गया। और इसके साथ ही साथ हम कर देते हैं हमारा अर्थिंग भी आउट, ये हमारा हो गया। अभी MCB से हमारा फेस और न्यूट्रल आउट हो गया है। अभी आउट होने के बाद ये आएगा हमारा आउट होके आ जाएगा स्विच बोर्ड के अंदर। अभी स्विच बोर्ड की वायरिंग जो कि मेन है, हमें घर में चेक करनी भी आ जाएगी हमारी ये वीडियो देख के बाद। अभी हम शुरू करते हैं। तो हमारा क्या होता है कि जो स्विच बोर्ड है उसके अंदर जितने भी स्विचेज लगे हुए हैं, ये क्या है आपको मैंने दिखाया है, स्विच बोर्ड का पीछे का है, सामने का फ्रंट नहीं है दोस्तों, ये पीछे का है। ये आपको दिखाई दे रहे होंगे ये स्विच है और ये स्विच के दो पेच हैं जिसको हम स्क्रू ड्राइवर से खोलते हैं, वायर इनके अंदर हम टाइट करते हैं। एक दो तीन, ये तीनों हो गए हमारे स्विचेज। और ये हो गया हमारा सॉकेट जिसमें हम मोबाइल चार्जिंग वगैरह या टीवी का कनेक्शन वगैरह करते हैं, जहां हम प्लग डालते हैं। ये हो गया हमारा। तो अभी हम क्या करते हैं कि पहले हमको एक वायर के थ्रू जो हमारे एक दो तीन ये जो तीनों स्विच हैं, हमको एक वायर का टुकड़ा लेना है और तीनों स्विचों को आपस में कनेक्ट कर देना है ऐसे एक वायर से। अभी तीनों स्विच आपस में कनेक्ट हो गए हैं और हमारा जो फेस वायर है उसको हमें क्या करना है, ये जो हमारा फेस वायर जो हमारा MCB से आउट होके फेस वायर जो आया था उसको हमको इस वायर के साथ इसमें इधर इधर या इधर कहीं भी हम तीनों में कहीं भी एक जगह हम इसको फेस वायर को कनेक्ट कर देंगे। ये हमारा तीनों स्विचेज का जो है कनेक्शन हो गया है। अभी दोस्तों आगे हम चलते हैं न्यूट्रल या अर्थिंग की तरफ। अभी ये हमारा सॉकेट है। अभी क्या करते हैं, हमारा जो अर्थिंग है इसको हम सॉकेट के इस वाले पॉइंट में ऐसे करके ये आ गया हमारा। अभी ये जो अर्थिंग आपको दिखाई दे रहा है ये हमारा सॉकेट के अंदर इन हो गया है। इसके साथ साथ अभी क्या होता है, जो अर्थिंग है हमारा यहाँ से भी ले सकते हैं और हो सकता है हमारा MCB से भी, जहाँ आपकी मर्जी हो, यहाँ से भी हो सकता है, यहाँ से भी हो सकता है। अर्थिंग क्या होता है हमारा डायरेक्ट हमारे घर में जो ट्यूबलाइट फैन वगैरह जो लगे होते हैं उनके अंदर वायरिंग में कनेक्शन में चला जाता है। कैसे जाता है अभी मैं ड्रॉ करता हूँ, आप यहाँ पे अच्छे से देख पाएंगे। अभी ये देखिए दोस्तों, ये हमारा अर्थिंग जो है सॉकेट में तो गया ही, सॉकेट के साथ साथ हमारा यहाँ से हमने आउट कर लिया और आउट करके हमारा ये सीधा चला गया हमारा ट्यूबलाइट के कनेक्शन के अंदर अर्थिंग चला गया। और दूसरा वायर एक और अर्थिंग का यहीं से आउट होके या फिर यहाँ से MCB से भी आउट हो सकता है, यहाँ से अभी हम यहीं से ले लेते हैं, चाहे तो हम यहाँ से भी ले सकते हैं। हमारा ये हो गया अर्थिंग, ये यहाँ से जाके यहाँ तक, अभी हम यहाँ से इसको अलग कर लेते हैं, ये हो गया। अभी हमारा क्या हुआ, अर्थिंग सॉकेट में गया ही, सॉकेट में जाने के साथ साथ हमारा यहाँ से आउट होके ट्यूबलाइट के अंदर भी चला गया और यहीं से हमारा आउट होके एक फैन के अंदर इन हो गया है।
उम्मीद है दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा, तो प्लीज़ वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। अभी हमारा क्या हो गया, ये अर्थिंग हमारा डायरेक्ट चला गया है, हमारा MCB और सॉकेट से होता हुआ हमारा ट्यूबलाइट और फैन के अंदर चला गया है। अभी हम स्विच बोर्ड का कनेक्शन देखते हैं आगे और क्या होगा। अभी फेस हमारा क्या हुआ था, एक दो तीन, इनों तीनों स्विचों के अंदर चला गया था। अभी हम क्या करेंगे, जैसे हमारा ये स्विच है, इस स्विच को जैसे हम ऑन करते हैं तो हमारा क्या हो गया, जो यहाँ पे जो फेस हमारा आया हुआ था इस वाले पॉइंट से आउट होगा और इस वाले पॉइंट से हमारा फेस आउट होके कहाँ चला जाएगा, ये सॉकेट के अंदर। अभी सॉकेट के अंदर क्या हुआ, अर्थिंग हमारा पहले से आया हुआ था, फेस अभी हमको मिल गया है, तो हमारा ये सॉकेट ऑन हो जाएगा। अभी हम इसमें चार्जिंग पॉइंट, टीवी या किसी भी तरह का हम प्लग लगाएंगे तो उसके अंदर सप्लाई मिल जाएगी, वो चालू हो जाएगा। तो हमारा ये जो है अभी सॉकेट का काम कंप्लीट हो गया है, सॉकेट का वायरिंग हमारा हो गया। अभी हमारे पास बचे हैं एक और दो स्विच और हमारे पास ऊपर एक ट्यूबलाइट है, एक फ़ैन है। अभी इनका कैसे कनेक्शन होगा वो मैं आपको बताता हूँ। अभी हम दोस्तों करते हैं ट्यूबलाइट का कनेक्शन। अभी ट्यूबलाइट हो या फ़ैन, दोनों हो, कुछ भी हो हमारा, उसको चलने के लिए फेस भी चाहिए और अर्थिंग दोनों, फेस और न्यूट्रल हमको दोनों चाहिए। अभी न्यूट्रल हमारा डायरेक्ट है, अभी हम फेस लेके जाते हैं। अभी जैसे हमारा ये फर्स्ट वाला स्विच हो गया हमारा सॉकेट के लिए, अभी जो दूसरा स्विच है ये हम मान लेते हैं कि हम ट्यूबलाइट के लिए यूज करेंगे, और ये इधर जो आपको दिखाई दे रहा है लास्ट वाला, ये हम फ़ैन के लिए यूज करेंगे। तो अभी हम इसका देखते हैं। अभी हमने जैसे ये फेस इसके अंदर गया हुआ था, जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे तो सप्लाई इस पॉइंट से इन हुई थी, अभी यहाँ से आउट हो जाएगी। आउट हो जाएगी तो हमको क्या करना है, यहाँ पे से एक वायर ऐसे करके ये हो गया हमारा आउट और ये चला गया हमारा ट्यूबलाइट के अंदर। अभी हमारा जैसे स्विच ऑन किया तो हमारा ये फेस यहाँ से आउट होके करंट आउट होके ट्यूबलाइट में चला गया। अर्थिंग हमको पहले से मिली हुई थी तो हमारे ट्यूबलाइट जो है ऑन हो जाएगा, ट्यूबलाइट जलने लगेगा। तो ट्यूबलाइट का हमारा कनेक्शन अभी कंप्लीट हो गया दोस्तों। अभी हमारे पास आ गया फ़ैन। लास्ट हमारे पास एक स्विच बचा हुआ है जो कि इस फ़ैन के लिए हम यूज करेंगे। तो अभी हमको क्या करना है, जो यहाँ पे सप्लाई हमारी स्विच में से थी, जैसे स्विच ऑन करेंगे तो यहाँ से हमारा करंट आउट होगा और आउट होके ये हमारा चला गया फ़ैन के अंदर। अभी फ़ैन को भी हमारे अर्थिंग और करंट दोनों मिल गया तो हमारा फ़ैन भी ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों ये हमारा ट्यूबलाइट, फ़ैन और स्विच बोर्ड, सॉकेट, इनका कनेक्शन हो गया हमारा कंप्लीट। ये आपको समझ में आ गया होगा स्विच बोर्ड का कनेक्शन कैसे करते हैं। अभी दोस्तों अभी आप ये तो सीख गए हो कि स्विच बोर्ड का कनेक्शन कैसे करते हैं, हमारा फ़ैन, ट्यूबलाइट, इनमें सप्लाई कैसे जाती है, ये कैसे ऑन करने से कैसे कैसे हमारा सर्किट कंप्लीट होता है। अभी आपको चेक कैसे करना है, क्योंकि वो भी जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारे यदि घर में फॉल्ट आ गया, कहीं ट्यूबलाइट नहीं चल रही, फ़ैन नहीं चल रहा, तो आप चेक कैसे करोगे, वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो वो मैं आपको बताता हूँ क्या करना है, कैसे करना है। उसके लिए हमको चाहिए एक बल्ब, एक होल्डर और वायर। तो दोस्तों उसके लिए चाहिए हमें एक बल्ब। जो मैं यहाँ आपको बताता हूँ कैसे कैसे क्या करना है। जैसे हमारा ये हो गया एक बल्ब, उसके लिए एक चाहिए हमको होल्डर, ये हो गया है। अभी हमको क्या है, दो वायर चाहिए। जैसे कि एक होगा हमारा, दो कलर का हम कोई वायर ले लेते हैं, एक फेस एक हो गया हमारा, दूसरा न्यूट्रल। हमने दो वायर लगा दिया होल्डर में और ये बल्ब लगा दिया। आपको कुछ नहीं करना है, एक बल्ब। तो दोस्तों एक बल्ब, होल्डर और दो वायर, इन तीनों की मदद से हम क्या करेंगे, एक टेस्टिंग लैम्प बना, बना लेंगे, जिसका हम यूज करेंगे हमारे घर में जो लाइटिंग हमारा कोई फॉल्ट हो जाएगा उसको चेक करने के लिए। तो हमें क्या करना है, हमारा जो टेस्टिंग लैंप तैयार हो गया, ये बल्ब हमारा होल्डर के अंदर डाल लेंगे और दो वायर का कनेक्शन कर लेंगे। ये अभी हमको करना क्या है, सबसे पहले टेस्टिंग लैंप के दोनों वायरों को हमें MCB के ये जो आपको इन दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे चेक करना है। इन पे यदि हमारे घर में मीटर से सप्लाई आ रही होगी तो हमें टेस्टिंग बल्ब का दोनों वायर को MCB के इन में लगाने से हमारा बल्ब ग्लो होगा। जो टेस्टिंग लैंप का बल्ब हमने बनाया है वो हमारा यहाँ पे लगाने से बल्ब ऑन हो जाएगा। आप MCB के आउट चेक कर लीजिए, यहाँ भी आपका बल्ब ऑन होना चाहिए। यहाँ यदि नहीं हो रहा है तो हमारा MCB के अंदर फॉल्ट है। सबसे पहले हमारा MCB कैसे चेक होगा, बस हमारे यहाँ पे टेस्टिंग लैंप यहाँ लगाने से भी जलना चाहिए और आउटसाइड लगाने से भी हमारा टेस्टिंग लैंप जलना चाहिए। तो हमारा MCB सही है, नहीं तो हमारा MCB में फॉल्ट है, हमारा MCB हमको चेंज करना पड़ेगा। अभी मान लो हमारा यहाँ MCB के ऊपर भी हमको सप्लाई या करंट दिखाई दे रहा है, हमारा बल्ब ऑन हो रहा है। अभी हमको क्या करना है, अभी हमारा जो टेस्टिंग लैंप है, टेस्टिंग लैंप का एक वायर सॉकेट के ऊपर, यहाँ पे जो सॉकेट का पिन है, टेस्टिंग लैंप का एक वायर हमको यहाँ लगाना है और जो दूसरा वायर है टेस्टिंग लैंप का, उसको हम जो स्विच के नीचे हमने जो तीनों स्विचों को जोड़ने के लिए जो वायर लगा रखा है उसके ऊपर लगाना है। तो हमारा यहाँ पे भी बल्ब ग्लो होना चाहिए। यदि आपका MCB के आउट पे बल्ब आपका ग्लो हो रहा है, ऑन हो रहा है, जल रहा है और यहाँ पे आपका नहीं जल रहा है, तो हमारा इसमें वायरिंग में ये जो वायर हमारा MCB से लेके स्विच बोर्ड तक वायर आया है, इसके अंदर फॉल्ट है। हमको वायर चेक करना पड़ेगा, बीच में से कहीं से वायर ब्रेक नहीं है। यदि आपका यहाँ पे बल्ब ऑन हो रहा है, सॉकेट के ऊपर यहाँ पे एक वायर टेस्टिंग लैंप का और एक यहाँ लगाने पे यदि आपका बल्ब ग्लो हो रहा है, बल्ब जल रहा है, तो हमारा यहाँ तक सिस्टम, हमारा वायरिंग ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, मान लो हमारा ये सॉकेट में हम चार्जिंग पॉइंट लगाते हैं, मोबाइल चार्जर लगाते हैं, हमारा यहाँ पे चार्जर काम नहीं कर रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, हमने टेस्टिंग लैंप का एक वायर तो यहाँ लगा रखा है, अभी जो दूसरा वायर हमारा यहाँ लगा था इसको उठा के हम क्या करेंगे, यहाँ पे रखेंगे और स्विच को ऑन करेंगे। यही स्विच है हमारा इस सॉकेट के लिए, तो हम क्या करेंगे, इस स्विच के ये जो दो पॉइंट हैं यहाँ पे चेक करेंगे, यहाँ पे चेक करेंगे। स्विच ऑन करने के बाद, स्विच को याद रखिए दोस्तों, स्विच आपको ऑन रखना है। अभी क्या होगा, हमारा जो वायर यहाँ पे रखा था यहाँ रखेंगे, अभी भी हमारा टेस्टिंग बल्ब ग्लो करना चाहिए। यदि नहीं करता है, मान लो दोस्तों हमारा अभी टेस्टिंग लैंप यहाँ पे और यहाँ पे ग्लो कर रहा था, यहाँ पे आपका ग्लो नहीं कर रहा है, तो आपका स्विच आपका ये ख़राब है, आपको ये स्विच चेंज करना पड़ेगा।
ये स्विच चेंज करने से आपका जो है सॉकेट के अंदर हमारे सप्लाई आ जाएगी, आपका चार्जिंग पॉइंट फिर से काम करने लग जाएगा। अभी क्या है, मान लो दोस्तों अभी ऐसा तो है नहीं कि आपके पास स्विच रखा ही होगा तुरंत कि आपने उठाया और तुरंत चेंज कर दिया। हो सकता है एट ए टाइम पे हमारे उस टाइम स्विच ना हो, तब आपको क्या करना है, जब आपको बाद में मिले तब आप दुकान से ला के लगा सकते हो, लेकिन अभी के लिए आपको काम तो चलाना है, स्विच बोर्ड खुला हुआ है आपका, तो आप अभी एक काम कीजिए, आप यहाँ से जो दोनों वायर हैं या तो इनको आपस में कनेक्ट कर दीजिए, मतलब यहाँ से इसको खोल के वायर को पेच खोलो और वायर को यहाँ कनेक्ट कर दो, या फिर जो ये ये वाला वायर जो हमारा तीनों में कनेक्ट किया हुआ था हम इसको और आगे बढ़ा के इसके साथ कनेक्ट कर दो यहाँ पे इस वायर को, तो हमारा सॉकेट हमारा काम करने लग जाएगा, हमारे यहाँ सप्लाई आ जाएगी, आपका चार्जिंग पॉइंट काम करने लग जाएगा। बाद में आप अभी ये हमारा जो काम है ये टेम्परेरी हो गया है, क्योंकि जब तक हमारा स्विच अच्छे वाला स्विच ला के हम नहीं लगाएंगे तब तक क्या होगा कि हमारा सॉकेट हमेशा ऑन रहेगा। अभी मान लो इसमें हमने टीवी लगा रखा है, तो हमें टीवी ऑफ करने के लिए क्या करना पड़ेगा, प्लग वापस निकालना पड़ेगा, तो जैसे टीवी चलाओगे प्लग फिर लगाना पड़ेगा, तो बार बार हमको ये प्लग को इन आउट करते रहना पड़ेगा। तो अभी ये जो हमारा स्विच को हमने डायरेक्ट किया था, यहाँ से यहाँ वायर लगाया था, ये एक टेम्परेरी कुछ समय काम चलाने के लिए हम कर सकते हैं। उससे अच्छा होगा आप बाद में एक स्विच ला के यहाँ पे ज़रूर लगाएं दोस्तों, ठीक है। तो हमारा ये काम हो गया, हमारा सॉकेट का फॉल्ट हमें मिल गया, हमने इसको ठीक कर दिया। अभी मान लो हमारा फ़ैन या ट्यूबलाइट, पहले हम देख लेते हैं कि हमारा ट्यूबलाइट काम नहीं कर रहा। तो हमारा तरीका वही है दोस्तों, जो हमारा टेस्टिंग लैंप था उस टेस्टिंग लैंप का एक वायर हमको क्या करना है, सॉकेट पे यहाँ लगाना है। वैसे ही दूसरा वायर जो हमारा यहाँ लगाना था, यहाँ लगाया हुआ तो हमारा ग्लो कर रहा था, अभी हमको क्या करना, उस वायर को उठा के यहाँ पे लगाना है और स्विच को ऑन रखना है। याद रखना दोस्तों, स्विच को ऑन रखना है। तो हमारा यहाँ पे और यहाँ पे वायर, सॉकेट पे और स्विच पे वायर लगाने के बाद हमारा बल्ब ग्लो करना चाहिए। करता है तो फिर हमारा क्या है, ट्यूबलाइट के ऊपर जाके हमको चेक करना पड़ेगा वायरिंग और सप्लाई पहुँच रहा है नहीं पहुँच रहा है। अभी जैसे मान लो यहाँ हमारा ग्लो नहीं कर रहा है तो फिर फॉल्ट वही है, हमको स्विच ला के चेंज करना पड़ेगा। यदि यहाँ पे हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है तो फिर हम क्या करेंगे, हम ट्यूबलाइट के ऊपर जाएंगे। अभी ट्यूबलाइट के पास क्या होता है, एक ऐसे मिला रहेगा आपको, एक सीलिंग रोज बोलते हैं इसको। सीलिंग रोज के अंदर हमारे ये कनेक्शन जाते हैं, दीवार के अंदर से सीलिंग रोज पे जाते हैं और सीलिंग रोज से हमारे ट्यूबलाइट के लिए आउट करते हैं। तो हमारा क्या करना है, हमको यहाँ जो सीलिंग रोज जो ट्यूबलाइट के पास जो लगा रहेगा हमारा सीलिंग रोज, उसके अंदर हमको क्या करना है, खोलना है इसको। कैप रहता है हमारा, ऐसे कैप खोल लोगे उसके अंदर आपको क्या करेगा, ऐसे करके दो पॉइंट मिलेंगे। उन सीलिंग रोज के ऊपर जाके हमको टेस्टिंग लैंप लगाना है। अभी मैं बताता हूँ आपको सीलिंग रोज में कैसे चेक करना है। <clears throat> ये हमारा ऐसे रहता है सीलिंग रोज, और सीलिंग रोज के अंदर ये ऐसे दो वायर रहते हैं। तो क्या होता है हमारा, जैसे अंडरग्राउंड वायरिंग रहता है तो क्या होता है, तो अंडरग्राउंड में हमारा दीवार के अंदर से जो वायरिंग निकलता है वो सीलिंग रोज में ऐसे आके कनेक्ट रहता है, और यहाँ से हमारा आउट होके वायरिंग क्या करता है, हमारा ट्यूबलाइट के अंदर कनेक्ट होता है। तो हमको क्या करना है, टेस्टिंग लैंप का जो दोनों वायर है, ये सीलिंग रोज का आप कैप खोल लीजिए, ऐसे आपको दिखाई देगा अंदर, वहाँ पे आपको ये दोनों वायर टच करने हैं। ये दोनों वायर टच करते ही आपको यहाँ पे सप्लाई मिल जाएगी। यहाँ पे रखने के बाद हमारा बल्ब ग्लो हो रहा है, जो हमारा टेस्टिंग बल्ब है वो यहाँ पे ग्लो हो रहा है, मतलब हमारा स्विच ठीक था और हमारा सीलिंग रोज तक करंट आ रहा है, और फिर भी आपकी ट्यूबलाइट नहीं जलती है तो दोस्तों आपकी ट्यूबलाइट ख़राब है। ये हो गया हमारा ट्यूबलाइट का काम। अभी <clears throat> हो गया हमारा फ़ैन। अभी फ़ैन का हम कनेक्शन देखते हैं। फ़ैन के लिए भी वही है, फ़ैन को हम कैसे चेक करना है। फ़ैन के पास भी दोस्तों आपको सीलिंग रोज सेम ऐसा ही मिलेगा, जैसा हमारा ट्यूबलाइट के पास सीलिंग रोज है, फ़ैन के पास भी आपको सीलिंग रोज लगा हुआ मिलेगा। सीलिंग रोज से ही आउट होके वायर हमारे फ़ैन के अंदर कनेक्ट होते हैं। तो अभी हमको क्या करना है, ये हो गया हमारा टेस्टिंग लैंप। अभी टेस्टिंग लैंप को हमने क्या करना है, वही सॉकेट के ऊपर लगाना है, और जो स्विच फ़ैन के लिए हम यूज़ कर रहे हैं उसके ऊपर आउट, यहाँ पे आउट में हमको क्या करना है, करंट चेक करना है। तो हमारा बल्ब यहाँ पे भी ग्लो होना चाहिए। नहीं हो रहा है तो आप स्विच चेंज कीजिए, क्योंकि हमारा यहाँ पे तो ग्लो हो ही रहा था स्विच के ऊपर, टेस्टिंग लैंप का एक वायर स्विच के ऊपर और एक वायर हमारा क्या है सॉकेट पे लगाने, बल्ब ग्लो हो रहा था तो यहाँ भी ग्लो होगा। नहीं होता है तो आप स्विच चेंज कीजिए, नहीं तो फिर हम आगे देखते हैं। अभी हमारा अर्थिंग गया और जैसे हमने इसको स्विच को ऑन किया, हमें यहाँ सप्लाई मिल गई और हमारा फैन के ऊपर सप्लाई चली गई, तो हमारा फ़ैन ऑन हो जाएगा। यदि फ़ैन ऑन नहीं हो रहा है तो दोस्तों फ़ैन के अंदर एक कैपेसिटर भी लगा होता है, और फ़ैन की वायरिंग जो है कैसे होती है, फ़ैन के अंदर तीन वायर भी होते हैं, फ़ैन के अंदर चार वायर भी होते हैं, तो वो वहाँ पे भी आपको फॉल्ट हो सकता है। वो चेक करने के लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाया हुआ हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यदि वहाँ हमारा कोई फॉल्ट नहीं है और हमारा स्विच भी ठीक है तो हमारा फ़ैन ऑन होगा। तो दोस्तों आज हमने सीखा है हमारे घर पे पोल से इलेक्ट्रिक सप्लाई कैसे कैसे होके आती है, हमारा स्विच बोर्ड का कनेक्शन किस प्रकार होता है, हमारा ट्यूबलाइट और फैन किस प्रकार वायरिंग होता है और कैसे काम करता है। होप दोस्तों, आशा है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो काम की लगी, नॉलेज की लगी, तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे एक अगली वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।